Hello everyone, welcome to Humanities Concept. तो आज हम लोग class 12 flamingo बुक से my mother at 66 से क्वेश्चन नंबर 2 को देखने वाले हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कहा है, why are the young trees described as sprinting. तो आंसर देखते हैं। तो आंसर को समझने से पहले हम लोग एक बार पूरा आंसर रीड कर लेते हैं, फिर बहुत अच्छे से एकदम समझ आ जाएगा answer. While driving to the airport, in an effort to distract herself from the thought of her aging mother, the poet looks at the young trees sprinting. The trees seems to be running fast, running past the moving car. The sprinting of the trees symbolizes the rapidly passing year of a human life from childhood to old age. The image, which shows actively and strength, is constructed with that of her old and weak mother who seems dormant, sleeping in the car. The young trees represent life in contrast to her mother's approaching death. तो इसमें बताया गया है एयरपोर्ट की तरफ जाते, अ, एयरपोर्ट की तरफ जाते समय, अ, उनके दिमाग में ये स्ट्रेस था कि उन, वो अपने दिमाग में सोच रही थी अपनी बूढ़ी माँ के बारे में। तो वो अपना इस थॉट को अपने डिस्ट्रैक्ट करने के लिए वो क्या करती हैं पोएट कि वो विंडो से बाहर देखती हैं और वो गाड़ी की खिड़की से बाहर देखते हुए उनको क्या दिखता है, उनको यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग दिखते हैं। मतलब कि, अ, जो ट्रीज़ होते हैं रोड के साइड पे लगे रहते हैं ना, तो जब आप कार पे जाओ तो ऐसा लगता है कि बिल्कुल आपकी गाड़ी के पीछे एकदम तेज़ से भाग रहे हैं वो भी आपके साथ। तो ऐसा ही कुछ उनको भी दिखता है कि वो एकदम गाड़ी के पीछे एकदम तेज़ से भाग रहे हैं। और वो कैसा सिंबलाइज करता है, वो ये सिंबलाइज करता है, ये प्रतीक करता है कि जैसे ह्यूमन है, जैसे मानव है, वो कैसे बचपन से लेके ओल्ड एज तक उसकी जो लाइफ होती है वो रिप्रेजेंट करता है वो, कि कैसे इतने ज़्यादा, कि कैसे इतने साल इतनी जल्दी बीत जाते हैं। और ये सब देख के उनको ये पता चलता है कि जो वो यंग ट्रीज़ थे वो दिखने में बहुत ही एक्टिव लग रहे थे, वो बहुत यंग लग रहे थे और एनर्जेटिक लग रहे थे। और उसी के कंपैरिजन में देखें अगर उनकी माँ को, तो उनकी माँ जो उनके बगल में बैठी सो रही थी वो एकदम वीक लग रही थी और एकदम उनकी स्किन पेल हो चुकी थी और कोई भी एक्टिवनेस, कोई भी एनर्जी, एनर्जी, एनर्जेटिक वे कुछ भी नहीं था। तो जो ट्रीज़ थे, जो यंग ट्रीज़ थे, वो लाइफ को रिप्रेजेंट कर रहे थे और जो उनकी माँ थी, ऐसा लग रहा था कि उनकी माँ का अंत अब आ गया है, तो वो वही इस स्ट्रेस में थी वो, तो इसीलिए वो अपना, अ, ध्यान को डाइवर्ट करने के लिए वो बाहर देख रही थी। एक बार फिर से हम लोग इसको रीड करते हैं।
While driving to the airport in an effort to distract herself from the thought of her ageing mother. यहाँ पे बोला गया है कि एयरपोर्ट की तरफ जाते हुए अपना, अपने दिमाग को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए कि उनकी माँ इतनी बूढ़ी हो रही है, वो एक, अ, वो अपने बगल वाली खिड़की से बाहर देखती हैं। उनको क्या दिखता है? The poet look at the young trees sprinting. Poet को यंग ट्रीज दिखते हैं रोड में और वो क्या कर रहे होते हैं कि वो उनकी गाड़ी के पीछे पीछे एकदम तेज़ से भाग रहे होते हैं। The tree seems to be running past the moving car. The sprinting of the trees symbolizes the rapidly passing year of humans life from childhood to old age. और जो ट्रीज़ होते हैं वो क्या, अ, सिम्बलाइज कर रहे होते हैं, वो ये दिखा रहे होते हैं कि जो एक ह्यूमन मानव जीवन है उसकी बचपन से लेके ओल्ड एज तक का वो रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं कि कैसे इतने जल्द, अ, कैसे इतने ज़्यादा साल इतने जल्दी बीत जाते हैं। अ, जैसे रास्ते में कार चलती है तो वो पेड़ बहुत जल्दी जल्दी से एक के बाद दूसरा, एक के बाद दूसरा ऐसे आ जाता है ना, लगता है कि बिल्कुल भाग रहे हैं। तो वही बताया जा रहा है, कंपैरिजन किया जा रहा है कि जैसे वो ट्रीज़ इतनी जल्दी जल्दी पीछे ज-, पीछे छूटते जा रहे हैं, वैसे ही इतने साल कैसे मतलब, अ, बीत जाते हैं ह्यूमन की लाइफ के। आगे देखते हैं। The image which shows actively and strength is constructed with that of her old and weak mother who seems dormant sleeping in the car. और उनको क्या दिखता है? उनको ये दिखता है कि जो वो ट्रीज़ थे उनमें एक यंग हैं वो, और वो एनर्जेटिक दिखते हैं और उनमें एक एक्टिविटी और फुल स्ट्रेंथ दिखती है। और जो उनकी माँ रहती हैं वो एकदम वीक रहती हैं और स्ली-, अ, सो रही होती हैं कार में और वो एकदम वीक लगती हैं और चेहरा उनका एकदम फीका हो गया होता है। वो, अ, ट्रीज से और उनकी अपनी माँ से कंपैरिजन कर रही हैं। The young trees represent life in contrast to the her mother approaching death. और क्या दिखता है कि जो यंग ट्रीज़ हैं वो एक लाइफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं क्योंकि वो बहुत ही फ्रेश दिख रहे हैं, यंग दिख रहे हैं, एक्टिव दिख रहे हैं। और यहीं पे उनकी माँ जो कि सो रही हैं बगल में, वो एकदम वीक हैं और उनकी बहुत ज़्यादा उम्र भी हो चुकी है और वो ऐसा लग रहा है उनको देखने में कि अब उनका अंत मतलब, अ, समीप है, उनका अंत होने को आया है। तो वो काफ़ी स्ट्रेस में रहती हैं, तो वो इसीलिए अपना ध्यान हटाने के लिए खिड़की की ओर देख रही होती थी। तो आंसर नंबर 2 कंप्लीट हो गया है। Thank you.